हेलो एवरीवन, आज का वीडियो कंटिन्यू करते हैं हम EVS class 1 के साथ और चैप्टर है plants and animals around us. Book है, बहुत सारे फ्रेंड्स पूछते हैं कि बुक कौन सी है, तो आप देख सकते हैं। तो हम वीडियो कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले कि जो class 1 का सिलेबस है, बुक अलग हो सकती है, लेकिन जो सिलेबस है और जो चैप्टर है उसमें लिखने का तरीका अलग हो सकता है, चैप्टर्स में पिक्चर्स अलग हो सकती हैं, लेकिन जो सवाल होते हैं और जो उस वो चैप्टर में बच्चों को सिखाया जाता है class 1 के अकॉर्डिंग जो सिलेबस होता है वो सेम होता है। तो अगर आप वीडियो देखते हो तो आपका भी जो अगर बुक चेंज है फिर भी आपका जो कॉन्सेप्ट है, जो सिलेबस है वो कवर हो जाएगा, क्वेश्चन आंसर सेम होते हैं। तो आज का जो वीडियो है वो एक reading and learning video है, हम जस्ट इसको एक्सप्लेन करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में इसके जो क्वेश्चन आंसर हैं उनको हम सॉल्व कर देंगे। ओके, तो हम कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले है कि Hina gets up early in the morning, she goes for a morning walk with her grandfather. One day she saw a beautiful red coloured flower in the park which also had thorns. She looked at the shapes of its leaves. Okay, इसमें लिखा हुआ है कि हिना एक दिन सुबह बहुत जल्दी उठी और अपने दादाजी के साथ मॉर्निंग वॉक वॉक पे गई। वहाँ उसने एक ब्यूटीफुल फ्लावर देखा जिसकी पिक्चर यहाँ पे है। तो पूछा जा रहा है क्या आप इस फ्लावर को पहचानते हैं? यस, ये कौन सा फ्लावर है? ये रोज़ है। ओके, नेक्स्ट हम इसको कंटिन्यू करते हैं। We use flowers to decorate our homes and temples. हम लोग फ्लावर्स का यूज़ क्या क्यों करते हैं, मतलब कहाँ कहाँ करते हैं? अपने घर को डेकोरेट करने में करते हैं, टेम्पल्स में करते हैं। Can you name some other things we get from plants? इसमें पूछा जा रहा है क्या आप कुछ और ऐसी थिंग्स बता सकते हो जो हमें प्लांट से मिलती हैं? बिल्कुल बता सकते हैं, जैसे कि प्लांट से हमें वेजिटेबल्स मिलते हैं, आप वेजिटेबल्स लिख सकते हो, फ्रूट्स लिख सकते हो, सेरल्स, पल्सेस, है ना, मेडिसिन्स, बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं हमें प्लांट से मिलती हैं। हम इसको यहाँ कंटिन्यू कर। Our food comes from both plants and animals. हमारा जो फूड है, हमारा जो भोजन है वो हमें एनिमल्स और प्लांट्स दोनों से मिलता है। We have already learn that plants gives us fruits and vegetables. आपको ये तो पता ही है कि जो प्लांट्स हैं वो हमें फ्रूट्स और वेजिटेबल्स देते हैं, लेकिन they also gives us cereals like wheat, rice and corn and pulses like dals, gram and beans. इसके अलावा फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के अलावा भी हमें जो प्लांट्स हैं उनसे बहुत कुछ मिलता है। वो हमें और क्या देते हैं? सेरल्स मतलब अनाज, like wheat, rice and corn. Pulses भी मिलती हैं जैसे कि दाल हो गए, ग्राम, बीन्स, ये सब हमें कहाँ से मिलते हैं? प्लांट से मिलते हैं।
Let's learn about some other things that we get from plants. अब हम आगे देखेंगे कि प्लांट्स हमें और क्या-क्या देते हैं, इसके बारे में हम जानेंगे। Okay, we get tea, coffee and sugar from plants. Tea is made from tea leaves, coffee is obtained from coffee beans and sugar is made from sugar cane juice. Plant से हमें और क्या मिलता है? टी, कॉफ़ी और शुगर, ये भी हमें किससे मिलती हैं? प्लांट से मिलती हैं। Okay, tea is made from the tea leaves. Tea कहाँ किससे बनती है? जो टी लीव्स होती हैं ना, उससे टी बनाई जाती है। कॉफ़ी कहाँ से मिलती है? जो कॉफ़ी बीन्स होते हैं उससे हमें कॉफ़ी मिलती है। शुगर किससे मिलती है? Sugar made from sugar cane juice. Sugar हमें किससे मिलता है? शुगर केन का जो जूस होता है उससे शुगर बनाई जाती है। Okay, some of the plants give us nuts और dry fruits like cashew, almonds, walnut etcetera. कुछ प्लांट्स हैं जिनसे कि हमें क्या मिलते हैं? नट्स, जैसे कि ड्राई फ्रूट्स होते हैं, काजू, आलमंड, वॉलनट, ये सब मिलते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है some plants gives us medicines. Plants like tulsi, aloe vera and neem are used for making medicines. कुछ प्लांट्स जो होते हैं उनसे हमें मेडिसिन मतलब दवाइयाँ भी मिलती हैं। तुलसी, एलोवेरा, नीम, ये इस तरह के पौधे हैं, प्लांट हैं, ट्रीज़ हैं, जिससे कि हमें क्या मिलते हैं? दवाइयाँ मिलती हैं। इन सभी का यूज़ जो है, इनकी पत्तियाँ, बीज, किसी न किसी तरह से इन जो पेड़ पौधे हैं इनका यूज़ हम किस में करते हैं? मेडिसिन्स में करते हैं। तो जो कुछ प्लांट्स हैं वो हमें क्या देते हैं? मेडिसिन भी देते हैं। Some plants gives us spices, chillies, cloves, cardamom and pepper are some spices that we get from plants. कुछ स्पाइसेस जो हैं जैसे चिलीज़ होती हैं, क्लोव्स, कार्डमम, जैसे ये देखिए चिलीज़ मिर्ची है, क्लोव्स लौंग को कहते हैं, आपको नहीं पता होगा, आप मम्मा से पूछना, वो आपको बताएंगी। ये क्लोव्स, पेपर, ये भी जो स्पाइसेस हैं, जब खाना बनाते हैं, दवाइयाँ बनाते हैं ना, तो उनमें भी इन चीज़ों का यूज़ होता है। ओके, आप मम्मा से पूछना और वो आपको यहाँ पे बताएंगे कि क्लोव्स क्या होते हैं और जो पेपर होते हैं वो क्या होते हैं। ओके, तो ये भी हमें किससे मिलते हैं? इन्हें हम क्या कहते हैं? स्पाइसेस कहते हैं। और ये हमें किससे मिलती हैं? प्लांट से मिलती हैं। Okay, honey bees collect nectar from flowers to make honey which we all love. Honey bee से हमें क्या मिलता है? हनी बी से हमें हनी मिलता है और हनी सबको पसंद होता है। The oils we use in cooking also come from seeds of some plants. जो ऑयल है जिसमें हम खाना बनाते हैं और भी बहुत तरह के ऑयल का यूज़ होता है, हेयर ऑयल्स होते हैं खाना बनाने के लिए, कुकिंग फूड्स होते हैं, है ना, तो कुकिंग ऑयल होते हैं, सॉरी। तो ये, ये सब भी जो ऑयल है हमें किससे मिलते हैं? जो प्लांट्स होते हैं उनके सीड से ऑयल बनाया जाता है। We get cotton from cotton plants. Cotton हमें कहाँ से मिलता है? कॉटन प्लांट से। Okay, कॉटन प्लांट से हमें कॉटन मिलता है। Cotton is used for making cloth clothes. और जो कॉटन है उसका यूज़ हम किस में करते हैं? मेकिंग क्लोथ्स, क्लोथ्स बनाने में। यहाँ पे देखिए कॉटन प्लांट है, कॉटन प्लांट से कॉटन बॉल्स तैयार किए जाते हैं, फिर उन कॉटन बॉल्स से क्लोथ्स तैयार किए जाते हैं। ओके, नेक्स्ट है we get jute from jute plant. Jute हमें किससे मिलता है? जूट हमें जूट प्लांट से मिलता है। ओके, ब्लर हो रहा है, एक minute. Okay, we get jute from jute plant. Jute हमें किससे मिलता है? जूट प्लांट से मिलता है। Jute is used for making mats and bags. और जूट का यूज़ हम किस में करते हैं? मैट्स को बनाने में करते हैं, जूट के बैग बनते हैं। We get rubber from rubber trees. Rubber कहाँ से मिलता है? रबर ट्रीज से हमें रबर मिलता है। It is used in making different things. और जूट और रबर का यूज हम किसमें करते हैं? जैसे टायर बनाने में, फुटबॉल बनाने में, इरेजर्स बनाने में, और भी बहुत सारे यूजेस होते हैं। और इनमें हम क्या यूज़ करते हैं? रबर यूज़ करते हैं। Okay, money plant give us flower, many plant sorry many plants gives us flower. बहुत सारे प्लांट जो होते हैं हमें फूल देते हैं, जैसे कि रोज़ का फ्लावर्स नेम आपने लर्न तो किए होंगे ना, रोज़, लिली, लोटस, है ना। तो कुछ जो पौधे होते हैं उनसे हमें फ्लावर मिलते हैं और उन फ्लावर्स से हम यूज़ क्या करते हैं? परफ्यूम बनाने में यूज़ करते हैं ना। फ्लावर्स की जो स्मेल होती है वो बहुत अच्छी लगती है, तो उन फ्लावर्स का यूज़ किस में होता है? परफ्यूम बनाने में होता है। Some plants give us paper too. कुछ जो प्लांट्स हैं उनसे पेपर बनाने में यूज़ होता है। ठीक है, we get wood from big plants called trees. हमें लकड़ी किससे मिलती है? जो बड़े बड़े प्लांट होते हैं ना, उनसे हमें लकड़ियाँ मिलती हैं। Wood is used to make many things like windows, tables, doors, pencils, etcetera. Okay, और जो लकड़ियाँ होती हैं उनका यूज़ हम किस किस में करते हैं? हमारे घर में जो फर्नीचर्स होते हैं उसमें बहुत बहुत सारे फर्नीचर्स ऐसे होते हैं जिसमें लकड़ी का यूज़ होता है। ठीक है, आप अपने घर पे देखना कि आपके घर में कौन-कौन सा सामान है जो लकड़ी का बना हुआ है, जिससे आपको आइडिया होगा कि जो लकड़ी है वो हमारे घर में किस तरह से यूज़ होती है। और कुछ जो प्लांट्स होते हैं उनसे पेपर भी बनाया जाता है। ये जो किताब है, आप नोटबुक में लिखते हो, न्यूज़पेपर पढ़ते हो, इन सब में भी क्या यूज़ होता है, वो प्लांट से ही बनाए जाते हैं। ओके, नेक्स्ट हम कंटिन्यू करते हैं। <clears throat> ये एक्टिविटीज़ हैं तो हम इसको बाद में करेंगे। Plants and animals both live together in nature. They are dependent on each other for food and oxygen. Plants और एनिमल्स जो होते हैं एक साथ रहते हैं, है ना।
जैसे नेचर है, आप वहाँ पे देखना प्लांट्स भी हैं, एनिमल्स भी हैं, है ना। ये तो है नहीं कि प्लांट्स अलग रहते हैं, एनिमल्स अलग रहते हैं, ऐसा नहीं होता है, दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं। They are dependent on each other, और दोनों ही फूड के लिए, ऑक्सीजन के लिए एक दूसरे पे डिपेंड रहते हैं। Without plants and animals man can not survive. बिना प्लांट्स के और एनिमल्स के जो ह्यूमंस हैं, हम लोग हैं, वो सर्वाइव नहीं कर सकते। So we need to protect them both. इसलिए हमें अपने एनिमल्स के और नेचर का, दोनों का को प्रोटेक्ट करना चाहिए, ठीक है। Wild animals, some animals live in jungles, forest. कुछ एनिमल्स जो हैं वो जंगल में रहते हैं और जंगल को क्या कहते हैं? फॉरेस्ट कहते हैं। They are called wild animals. जो एनिमल्स जंगल में रहते हैं, फॉरेस्ट में रहते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? वाइल्ड एनिमल कहते हैं। For example, examples elephants, lions, tigers, foxes, wolves, deer etcetera. अगर आपसे वाइल्ड एनिमल के लिए कोई एग्जाम्पल पूछता है कि आप वाइल्ड एनिमल्स के नेम बताइए, तब आप क्या बता सकते हो? Elephants, lions, tigers, foxes, wolves, deer etcetera. ये सभी क्या हैं? वाइल्ड एनिमल हैं। क्यों? क्योंकि ये जंगल में रहते हैं, फॉरेस्ट में रहते हैं। Okay. Domestic animals, some animals are helpful to us. कुछ एनिमल्स जो होते हैं हमारे लिए हेल्पफुल होते हैं। We keep them on a farm. उनको हम किस में रखते हैं? फार्म में रखते हैं। They are called domestic animals. और ऐसे एनिमल्स जो हमारे साथ रहते हैं, हम उनको, उनके लिए एक शेल्टर बनाते हैं और वहाँ उनको रखते हैं, वो हमारे लिए यूज़फुल होते हैं, वो डोमेस्टिक एनिमल्स कहे जाते हैं। अगर आपसे कोई डोमेस्टिक एनिमल्स का नाम पूछते हैं तो आप कह सकते हो for examples cows, buffaloes, horses, sheep, goats, hens etcetera. ये सभी क्या हैं? डोमेस्टिक एनिमल हैं। ओके, पिग, ये क्या है? Cow, horse, sheep. Pet animals क्या होते हैं? Some animals live with us in our homes. कुछ जो एनिमल्स होते हैं उन्हें हम अपने घर में रखते हैं, है ना, अपने साथ। They are called pet animals. इनको हम पेट एनिमल्स कहते हैं, है ना। For examples dogs, cats, rabbits, parrots, fishes etcetera. ये सभी हमारे घर में रहते हैं, है ना। आपने देखा होगा जिन लोगों को पेट्स का शौक होता है वो अपने घर में अपने साथ पालते हैं, उन्हें उनकी केयर करते हैं, तो वो कहे जाते हैं pet animal. Like dogs, cats, rabbits, parrots, fishes etcetera. What is, ये क्या है? रैबिट। आप पिक्चर आइडेंटिफाई कर सकते हो, ये पैरेट, ये डॉग। नेक्स्ट है birds. Okay, birds are flying animals which have feathers on their body. For example, crow, sparrow, pigeon, owl, parrot, etc. Birds जो होते हैं वो फ्लाइंग एनिमल्स होते हैं, ठीक है, वो उड़ सकते हैं। विच हैव फेदर्स, उनके पंख होते हैं, जैसे उनकी बॉडी होती है उस पर क्या होते हैं, उड़ने के लिए उन्हें पंख होते हैं, ठीक है। जैसे crow, sparrow, pigeon, owl, parrot, इन सब के फेदर्स होते हैं, ये आसमान में उड़ सकते हैं, इन्हें क्या कहते हैं, बर्ड कहते हैं। They have two wings to fly, उनके विंग्स होते हैं उड़ने के लिए, कितने विंग्स हैं, two. They also have a beak to eat their food, उनकी चोंच होती है, बीक मतलब क्या होती है, चोंच होती है। चोंच का जो शेप है वो डिफरेंट डिफरेंट होता है, पर जो बर्ड्स होती हैं उनकी चोंच होती है, बीक होती है खाना खाने के लिए। Different birds have different types of beaks, और अलग अलग बर्ड्स हैं उनके डिफरेंट डिफरेंट बीक्स होती हैं, जो एक जैसी नहीं होती है, किसी की किसी तरह की होती है, किसी की कुछ डिफरेंट होती है, ठीक है। There are some birds that can not fly, कुछ बर्ड ऐसी भी होती हैं जो उड़ नहीं सकती, like penguins and ostrich. Penguin, okay, ये जो बर्ड है इसको क्या कहते हैं, पेंगुइन, और इस बर्ड को क्या कहते हैं, ऑस्ट्रिच। ये बहुत हैवी बर्ड्स होती हैं और ये उड़ नहीं पाती हैं, ओके। इंसेक्ट, इंसेक्ट क्या होते हैं? Insects are small animals, most of the insects have six और मोर लेग्स। इंसेक्ट होते हैं वो बहुत स्मॉल एनिमल्स होते हैं, छोटे छोटे एनिमल्स होते हैं, और ज़्यादातर इंसेक्ट जो होते हैं उनके कितने लेग्स होते हैं, सिक्स या फिर सिक्स से ज़्यादा, more than six. Most insect have wings to fly, ज़्यादातर जो इंसेक्ट होते हैं उनको फ्लाई मतलब उड़ने के लिए विंग्स होते हैं। Butterflies, grasshoppers etcetera, mosquito, इन सब के क्या होते हैं, विंग विंग्स होते हैं जिनसे वो, जिनकी हेल्प से वो उड़ते हैं। Insect like fleas, lice and silver fish do not have wings. इस तरह के जो इंसेक्ट हैं उनको विंग्स नहीं होते हैं, ओके। वाटर एनिमल्स क्या होते हैं? Some animals live in water, कुछ एनिमल्स जो होते हैं वो वाटर में रहते हैं। These are called water animals, okay, और उन एनिमल्स को हम वाटर एनिमल्स कहते हैं। Like fishes, dolphins, octopus, sea horses etcetera. Water animals are also called aquatic animals. Water animals को और क्या कहते हैं, एक्वेटिक एनिमल्स भी कहा जाता है। अगर आपसे कोई एक्वेटिक एनिमल्स या फिर वाटर एनिमल्स के एग्जाम्पल पूछता है, नेम पूछता है, तो आप क्या बता सकते हो, fish, dolphin, octopus, sea horse, ठीक है। ये है amphibians. Some animals live both on land and in water. कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो वाटर में भी रह सकते हैं और वाटर से बाहर भी रह सकते हैं, लैंड पे भी रहते हैं, तो इनको हम कहते हैं एम्फीबियंस, ओके। तो जैसे ये फ्रॉग है, आप देख रहे हो, ये वाटर में भी रहता है और वाटर से बाहर भी रहता है। तो इस तरह के जो एनिमल्स होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, एम्फीबियंस कहते हैं, ओके। इसमें से कुछ रिमेंबर्स हैं, जिन्हें कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने चाहिए। हम एक बार इनको रिवाइज करते हैं, फिर चैप्टर क्लोज हो जाएगा, ओके। प्लांट्स ग्रो Everywhere around us. Okay, plants are very important and useful to us. Plants जो हैं हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और यूजफुल हैं, हमें उनको प्रोटेक्ट करना चाहिए, केयर करनी चाहिए। Different plants gives us different things like food, dry fruits, medicine, spices, oils, etc. जो डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स होते हैं उनसे हमें डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स मिलती हैं like food, dry fruits, medicine, spices, oils etcetera. There are many types of animals around us. हमारे आसपास बहुत तरह के एनिमल्स जो हैं वो रहते हैं। Animals have different shape and sizes. और जो एनिमल्स हैं आप देखना सभी एनिमल्स सेम शेप के और सेम साइज़ के नहीं होते हैं, सबका शेप अलग होता है, साइज अलग होता है, है ना। Some animals live in forest. कुछ एनिमल्स जो हैं वो फॉरेस्ट में रहते हैं। They are wild animals. उनको हम क्या कहते हैं? वाइल्ड एनिमल कहते हैं। Some animals are useful to us, they are domestic animals. कुछ एनिमल्स जो होते हैं वो हमारे लिए यूजफुल होते हैं, उन्हें हम डोमेस्टिक एनिमल कहते हैं। Some animals live with us. कुछ एनिमल्स जो हमारे साथ रहते हैं वे कहे जाते हैं pet animals. Birds are feathered animals, they have wings to fly. Birds जो हैं वो फेदर्ड एनिमल्स होते हैं क्योंकि उनके पंख होते हैं उड़ने के लिए। Insect are small animals. Some animals live in water are called aquatic animals. कुछ एनिमल्स जो हैं वो वाटर में रहते हैं तो उन्हें हम वाटर एनिमल्स या फिर एक्वेटिक एनिमल्स कहते हैं। Amphibians are animals that live both on land and water. जो एम्फीबियंस होते हैं वो पानी में भी रह सकते हैं और पानी से बाहर भी रह सकते हैं। Plants and animals depend on each other for food and oxygen. Plants और एनिमल्स जो हैं वो एक दूसरे पे डिपेंड रहते हैं फूड के लिए और ऑक्सीजन के लिए। तो आज की जो वीडियो है वो हम क्लोज करते हैं, चैप्टर पूरा एक्सप्लेन हो गया है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसके ये जो सवाल है ना इनको हम कंप्लीट कर देंगे, जिससे कि ये चैप्टर जो है कंप्लीट हो जाएगा और आपकी स्टडी में, आपके रिविजन्स में, आपके एग्जाम्स में वीडियो हेल्पफुल रहेगा। तो आप विदाउट स्किप पूरा वीडियो देखना, जिससे कि आपके जो भी डाउट्स हैं वो सभी क्लियर हो जाएंगे, पूरा चैप्टर जो है आपको समझ में आएगा। ओके, तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए thank you and have a nice day.